मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की अध्यक्षता में मंगलवार को रायपुर स्थित उनके निवास कार्यालय में कैबिनेट की बैठक हुई। बैठक में कई अहम योजनाओं पर मुहर लगी, वहीं कई योजनाओं को हरी झंडी भी मिली है।
अन्य पिछड़ा वर्ग के लोगों में उद्यमिता को बढ़ावा देने छत्तीसगढ़ राज्य की औद्योगिक नीति 2019-24 में संशोधन के प्रारूप का अनुमोदन किया गया। राज्य में धान उपार्जन हेतु बड़ी मात्रा में जूट बैग की आवश्यकता को देखते हुए राज्य की औद्योगिक नीति 2019-24 के अंतर्गत जूट बैग निर्माण प्रोजेक्ट के लिए विशेष निवेश प्रोत्साहन पैकेज देने का निर्णय भी लिया गया। राज्य की औद्योगिक नीति 2019-24 के अंतर्गत इलेक्ट्रिक व्हीकल एवं लिथियम आयन बैटरीज क्षेत्र हेतु विशेष प्रोत्साहन पैकेज देने का भी निर्णय लिया गया। वहीं कौशल्या मातृत्व योजना के तहत सामाजिक आर्थिक जनगणना में पात्र हितग्राहियों को द्वितीय संतान बालिका के जन्म पर पाँच हजार रुपए की एक मुश्त सहायता राशि प्रदान करने हेतु पात्र हितग्राहियों का निर्धारण एवं योजना क्रियान्वयन की अनुमति प्रदान की गई। वहीं न्यूनतम समर्थन मूल्य पर कोदो, कुटकी एवं रागी का प्राथमिक वनोपज सहकारी समिति के माध्यम से क्रय करने का निर्णय अनुमोदन भी लिया गया। नगर निगम और उनके निवेश क्षेत्र की संपत्तियों की गाइडलाइन दरों में 30 प्रतिशत के स्थान पर 10 प्रतिशत की छूट में वृद्धि करते हुए 40 प्रतिशत किए जाने का भी निर्णय लिया गया। वहीं प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2019-20 के राज्यांश राशि सात सौ बासठ दशमलव इकसठ करोड़ रुपए ऋण के माध्यम से शासकीय गारंटी के रुपए Chhattisgarh rural housing corporation limited को अनुमति प्रदान भी की गई। वहीं मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना के क्रियान्वयन के परिप्रेक्ष्य में निजी क्षेत्र में वृक्षों की कटाई हेतु पूर्व नियमों के संशोधन के प्रारूप का भी अनुमोदन किया गया। साथ ही इसके अलावा अन्य विषयों पर भी गहन चर्चा की गई। Bureau report, grand ACN news.